वेल्कम बेक टो मैं चैनल आज हम आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग वीडियो लेके आए हैं तो अगर आपको ये हमारा टिप्स और ट्रिक का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक और शेयर करना न भूलें और साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर करे अपने फ्रेंड्स के साथ अपने फैमिली के साथ और चैनल को सब्स्क्राइब करना न भूलें तो आईए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले जो हमारा ये टिप्स है वो है गद्दे को लेगे बच्चे हों घर में तो गद्दा अकसर गंदा ही हो जाता है और फि पास जो पुरानी साड़ियां होती है वो आपके किसी कामकी तो होती नहीं है तो आप क्या कीजिए उसका फोल्ड करके उसको दोनों साइड से आप उसके किनारी इसको सिल दीजिए और सिलने के बाद आप देखेंगे कि उसका बहुत ही अच्छा कवर बनके रेडियो हो गय साड़ी की पतली पट्टी काटके और नहीं तो जो नॉर्मल गद्दे आते हैं वो उसमें साड़ी का कवर अच्छे से फिट बैट जाता है तो आशा है आपको यह जो टिप है वो जरूर पसंद आई होगी तो बढ़ते हैं नेक्स टिप की तरफ इसके बाद आप जानते है कि सर्दियां है मटर का सीजन है तो मटर चीलना बहुत ही मुश्किल काम होता है तो इसका बहुत ही अच्छा उपाय तरीके तो बहुत सारी यूटूब पे डले हैं कि वाशिंग मशीन में करो यह करो वो करो देखो हम किसी की वीडियो के बुराई नहीं कर रहे हैं लेकिन यह चीज ऐसी है कि इसमें कीडे भी होते हैं आप देख सकते हैं मैंने आपको दिखाया भी है कि इसमें और यह सबको मालुम भी होगा आपको कि जो मटर है उसमें कई मटर ऐसी होते हैं उसके अंदर कीडे भी होते हैं अगर इसको हम बॉयल करके चीलते हैं या किसी और तर रही है या बच्चे को homework करा रही है या फिर कोई आके आपके पास बैट गया है तो ऐसे मैं फ्री बैठे बैठे मटर रख लो आप अपने सामने और आराम से अपना काम भी करते जाओ जैसे homework कराने का फोन पर बात करने का है या टीवी देखने का काम है या आप धूप में वैसे ही फ्री बैठी हो तो इस टाइम आप मटर एक साथ लेके बैठ जाओ और आराम से उसको अच्छे से साफ कर लो क्योंकि मटर को बहुत ध्यान से साफ करना पड़ता है उसमें बहुत कई मटर में ऐ इसा होता है कि कीड़े भी निकलते हैं तो यह मटर चीलना कोई बहुत मुश्किल का काम नहीं आप देख सकते हैं इसमें कितना बड़ा कीड़ा है तो यह सब अगर हम एक साथ चीलेंगे या किसी और तरीके चीलेंगे तो कीड़े हैं वो भी हमारी मटर में मिक्स हो जाएं और जब भी आपको चाहिए तब इसमें से निकल के और यूज कर लें तो उसके बाद हमारा जो है जो टिप्स है वो दाल को लेगे हैं दाल बनाना जब हम दाल बनाते हैं तो फिर उसके बाद उसको तड़का लगाने में भी बहुत टाइम लगता है तो आप क्या करें जब दाल आपकी अच्छे से बन जाए तो उसको आप इस तरह से मिक्स कर दें टमाटर को दाल में और उसके बाद तड़का लगा दें तो आपकी बहुत जल्दी और बहुत कम समय में आपकी जो दाल है तड़के वाली वो बनके रेडी हो जाएगी तो आशा है आपको यह जो हम पारी टिप है वो भी पसंद आई होगी अब बढ़ते हैं नेक्स टिप की तरफ तो जो लाल मिर्ची है वो हम थोड़ी थोड़ी करके तो करते नहीं है तो जब हम एक खटी लाल मिर्च पजार से लेके आते हैं या पिसवाते हैं तो इसको स्टोर करना भी एक बहुत ऐसा होता है कि कीड़े लग जाते हैं छोटे-छोटे काले-कारे से तो उससे पूरी मिर्ची खराब हो जाती है और हमको फेक नहीं पड़ती है तो आप क्या कीजीए कि एक छोटासा हिंग का टुकड़ा लीजिए और लाल मिर्च में आप इस तरह से उसको डाल दें तो हिं से जो आपकी मिर्ची है वो सेफ रहेगी फटे हुए पैरों को आप एक बहुत ही अच्छे घरेलों उसके से सौफ्ट बना सकती हैं तो आपको क्या करना है सबसे पहले लेना थोड़ा सा आटा उसमें मिलाएं शहेद और थोड़ा सा सिरका यानि विनेगर और तीनों को मिलाक करके और उसमें ये पेस्ट को आप रगड के अच्छे से साफ करें तो कुछी दिनों में आप देखेंगे कि आपके जो पैर हैं उनका फटना बंद हो गया है तो पैरों को मुलाएं बनाने के लिए तरीक आपके लिए बैस्ट है वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और श